B.A. प्रथम वर्ष की कक्षा में आप सबका स्वागत है। महाकवि भारवीकृत किरातार्जुनीयम के प्रथम सर्ग का अध्ययन हम कर चुके हैं। अब महाकवि भास प्रणीत वासव दत्त स्वप्न वासवदत्तम नाटक का हम अध्ययन करेंगे, लेकिन उसके पहले इसकी कथा से परिचित होना आवश्यक है। भास के बारे में आप सब जानते हैं कि संस्कृत नाटकों को एक दिशा देने का, उसको प्रतिष्ठित करने का कार्य भास ने किया। उस विधा के विकास आगे जाके कालिदास और अन्य जो परवर्ती कवि उन्होंने किया, लेकिन उसके जो प्रारंभ के अंदर जिस प्रकार का लेखन मिलता है, उसके अंदर जो हमें परिपक्वता लगती है उस समय को देखते हुए, वो भास का संस्कृत साहित्य को बहुत बड़ा योगदान है। उनके जो अनेक नाटक प्रसिद्ध हैं, उसमें स्वप्नवासवदत्तम को हम कह सकते हैं कि वो उन प्रमुख कृतियों में है जिसके आधार पर उनकी पहचान बनती है। ये आप सब जानते हैं कि जो प्राचीन नाट हमारा संस्कृत साहित्य है, उसका उपजीव काव्य महाभारत और रामायण रहे हैं। स्वप्नवासवदत्तम नाटक भी महाभारत पर आधारित है, उसका कथानक वहीं से लिया गया है। ये कथा वत्स देश के राजा उदयन की है, जो अपना सर्वस्व, एक प्रकार से कहना चाहिए अपना राज्य जिसका पर से अधिकार खो चुका है और एक बहुत छोटे ही क्षेत्र में वो सीमित हो गया है। इस नाटक का प्रारंभ होता है कि जो उदयन की पत्नी है वो अवंती राजकुमारी वासवदत्ता है, और क्योंकि विवाह इसकी सूचना हमें बाद में मिलती है, लेकिन कहानी ये है कि उदयन को आश्रय मिला अवंती राज के यहाँ, उसने उसका पालन पोषण किया, लेकिन उसकी पुत्री वासवदत्ता के साथ उसके प्रणय संबंध हुए और वो दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। और क्योंकि उदयन के मन में कहीं अपराध बोध है, इसलिए वो उससे किसी प्रकार की सहायता भी नहीं ले सकता है। जो अवंती राज है, महासेन जिनका नाम से इसमें संबोधित किया गया है, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि जब वो एक बहुत छोटे से क्षेत्र में रह रहे थे और उनका वासवदत्ता के प्रति रुझान बढ़ता जा रहा था, तो उनके मंत्रियों के मन में ये आया कि यदि राजा इसी प्रकार से वासवदत्ता के प्रेम में ही यदि मगन रहेगा तो ये अपने राज्य को पुनः प्राप्त करने के लिए प्रयत्नशील नहीं होगा। तो वो उसके मंत्री मिलकर के ये योजना बनाते हैं कि किसी तरह से वासवदत्ता को इससे अलग करना चाहिए। तो एक बार जब राजा आखेट के लिए वन गया हुआ है, तब उसका मंत्री यौगंधरायण उसने अपनी इस योजना में वासवदत्ता को भी सम्मिलित कर रखा है, और वासवदत्ता भी यही चाहती है कि उदयन का राज्य उसे पुनः मिले, तो वो उनकी योजना में सम्मिलित हो जाती है। तब वहाँ पर वो उस जिस घर में रह रहे हैं उस पर आग लगा देते हैं और ये प्रचारित कर देते हैं कि इस घर महल में आग लग गई जिसमें वासवदत्ता जल गई और उसको बचाने में उसका जो मंत्री है यौगंधरायण वो भी जल गया। दोनों वहाँ से निकलते हैं और यहाँ से प्रारंभ होता है इस नाटक का कि वो एक तपोवन के निकट है। वासवदत्ता ने अवंतिका का वेश अर्थात अवंती राज में निवास करने वाली स्त्रियाँ जिस प्रकार की वेशभूषा धारण करती हैं उसने धारण कर रखी है। यौगंधरायण एक परिव्राजक के वेश में है। वो तपोवन में जाते हैं। उसी समय मगध की राजकुमारी पद्मावती का वहाँ आगमन होता है। वो अपनी माता से मिलने आई है। पद्मावती का भाई महाराज दर्शक इस समय मगध के राजा हैं। वहाँ पद्मावती ये घोषणा करवाती है कि जिसको जिस चीज़ की आवश्यकता हो वो मुझसे मांग ले। तो तपोवन के निवासी तो आप्त काम है, उन्हें किसी अन्य भौतिक साधनों की आवश्यकता नहीं है, तो उनकी तरफ से तो याचना नहीं होती। लेकिन यौगंधरायण यह वहाँ पे कहता है कि मेरी ये बहन है, प्रोषित भर्तिका है, अर्थात इसका पति बाहर गया हुआ है, तो जब तक वो वापस नहीं आ जाता तब तक आप इसका संरक्षण स्वीकार करें। पद्मावती के लिए ये कठिन था, लेकिन क्योंकि वो अपना वचन दे चुकी थी इसलिए वो उसके संरक्षक बनना स्वीकार कर लेती है। यौगंधरायण वहाँ उस पद्मावती को वासवदत्ता को सौंप के चला जाता है। फिर पद्मावती अपने पूरे परिवार जो उसका जो साथ में गया हुआ है और वासवदत्ता को लेकर अपने राज्य लौट आती है, जहाँ उनमें एक सख्य भाव विकसित हो जाता है। ज्योतिषियों ने पहले ही घोषणा कर रखी है कि पद्मावती और उदयन का विवाह होगा। घटनाक्रम ऐसा होता है कि उस समय महाराज उदयन पाटलिपुत्र आते हैं, वहाँ मगध आते हैं और उनको ये इसकी सूचना वासवदत्ता को ही मिलती है। पद्मावती के मन में उसके प्रति उत्सुकता है। वासवदत्ता भी बताती है उसके बारे में। तो इस प्रकार के हास परिहास के साथ ये प्रकट होता है, सूचना मिलती है कि महाराज दर्शक ने पद्मावती का विवाह संबंध पद्मा महाराज उदयन के साथ स्थिर कर दिया है और शीघ्र ही उन दोनों का विवाह होना है। और उसके पश्चात उनके विवाह की भी सूचना मिलती है। इसके बहुत विस्तार में नहीं जाएँगे क्योंकि हमें पूरा टेक्स्ट पढ़ना है। विवाह के पश्चात बातचीत में जैसे महाराज उदयन और उनका जो मित्र है विदूषक, उनके वसंतक, उसके माध्यम से ये ज्ञात होता है कि उदयन अभी भी वासवदत्ता को भुला नहीं सका है। पद्मावती के अंदर इतनी उदारता है, क्योंकि पद्मावती और वासवदत्ता उनके उस वार्तालाप को सुन रही है, तो उसके प्रति उनके मन में सम्मान और बढ़ जाता है कि जो व्यक्ति अपनी मृत पत्नी को इतना स्मरण कर रहा है तो निश्चय ही उसका चरित्र बहुत ऊँचा है। और इन्हीं सब के बीच में ये आता है कि पद्मावती के अस्वस्थ होने की सूचना वासवदत्ता और उदयन दोनों को मिलती है और ये मिलता, पता चलता है कि उसके विश्राम की अवस्था के लिए समुद्र जिसे हम जलमहल कह सकते हैं, वहाँ पर उसके लिए वहाँ पर व्यवस्था की गई है। उदयन वहाँ जाते हैं उससे मिलने के लिए, क्योंकि उसकी पत्नी है, उसके प्रति भी प्रेम भाव है, कोमल भाव है तो वो उसके अस्वस्थ होने के समाचार से थोड़ा उद्वेलित भी हो जाते हैं कि वासवदत्ता तो पहले ही जा चुकी, ये भी अस्वस्थ है। जब वो उस जल महल में पहुँचते हैं तो वहाँ कोई नहीं है, तो उनको लगता है कि अभी आती होगी और वो वहाँ पर जो शैया है उस पर लेट जाते हैं, उनको नींद आ जाती है। वासवदत्ता भी अपनी सखी से मिलने के लिए वहाँ जाना चाहती है, पहुँचती है। उसको लगता है कि यहाँ उसकी सखी ही लेटी हुई है, तो उसके पास उसको सो गई है, तो उसको लगता है कि संभवतः औषधियों से उसको कुछ आराम आया है, इसलिए वो यहाँ पर सो गई है, तो उसको जगाती नहीं हूँ और वो भी उसके पास लेट जाती है। राजा स्वप्न देखता है जिसमें उसे देखता है कि वासवदत्ता जीवित है और वो एकदम उसको रोकने के लिए कि वो देखता है स्वप्न वासवदत्ता उसको छोड़ के जा रही है, तो वो प्रलाप करने लगता है कि मुझे छोड़ के मत जाओ। ये सुन करके वासवदत्ता थोड़ा सा हतप्रभ रह जाती है। वो देखती है कि वो नींद में ही बोल रहा है, तो उसको लगता नहीं उसका यहाँ से जाना उचित है, तो वहाँ से वो निकल जाती है। और राजा को भी, क्योंकि स्वप्न में उसको लगा कि वासवदत्ता है और उसके स्पर्श करने से वासवदत्ता उसका हाथ ठीक करती है, तो उसकी नींद खुल जाती है। वासवदत्ता तो वहाँ से निकलती है और वो भी हड़बड़ा के उठता है, उसमें गिर भी जाता है। उसके पश्चात कि यह उदयन को महाराज दशरथ की सहायता से अपने राज्य को पुनः प्राप्त कर लेते हैं। वो अपने राज्य में स्थापित हो गए हैं। इसकी सूचना अवंती राज को भी मिलती है और लेकिन अवंती राज को ये नहीं पता कि वासवदत्ता मर चुकी है। वो अब वासवदत्ता की जो धाई है उसको वहाँ भेजते हैं, उसका चित्र लेके कि उन्होंने बनवाया है वासवदत्ता और उदयन का, और उसको लेकर के वो वहाँ भेजते हैं कि उससे कहो कि हमने उन, उन्होंने जो किया वो अनुचित था, लेकिन हम उदयन को पसंद करते थे, इसलिए हमने उनके इस प्रकार के व्यवहार को क्षमा कर दिया है। जब वहाँ पहुँचते हैं और उदयन उसके चित्र को देखता है तो पद्मावती को लगता है कि ये तो वासवदत्ता है। वो उससे पूछती है ये क्या वैसी ही है जैसी आप वासवदत्ता थी? तो बोले हाँ, इसने तो बिल्कुल हूबहू वैसी ही है। तब वो बताती है कि ऐसी स्त्री हमारे संरक्षण में रह रही है। तो राजा उसको बुलवाते हैं और पूरे नाटकीयता के साथ में वहाँ यौगंधरायण भी प्रकट होता है, वासवदत्ता को भी पहचान लिया जाता है और उनका मिलन हो जाता है। इस बीच में बहुत सारे ऐसे दृश्यों की संयोजना है जिसके द्वारा ये पता लगता है कि राजा वीणा वादन में कुशल है, वो उसने वासवदत्ता को भी वीणा बजाना सिखाया है। जब वो उसकी विजय प्राप्त कर लेता है उसके पश्चात उसकी जो वीणा है जिसका नाम घोषवती है वो भी उसको मिल जाती है। तो दृश्यों का संयोजन इस प्रकार से है कि उसमें कहीं भी कथा के अंदर गतिभंग नहीं हुआ है, किसी प्रकार से उसमें ऊब उत्पन्न नहीं होती। सारे की सारी घटनाएँ बड़े स्वाभाविक प्रवाह के साथ आगे बढ़ती हैं। इसमें दो अंक तो पूर्ण रूप से गद्यात्मक ही हैं जिसमें कोई श्लोक नहीं मिलता। आपका जो व्याख्या के लिए आता है वो श्लोक आते हैं, उनका अध्यापन मैं करवाऊंगी और उसके साथ साथ जो गद्य भाग है उसका एक प्रकार से कथा में प्रवाह है, उस रूप में मैं आपको समझाती जाऊंगी। बाकी आप भी अपने टेक्स्ट बुक को अच्छे प्रकार से पढ़िए, क्योंकि इसके अंदर से जो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, लघुत्तरात्मक प्रश्न आते हैं, वो जब तक आप पूरा पुस्तक नहीं पढ़ते तब तक उसका आंसर करना, उसका उत्तर देना संभव नहीं हो पाता। ये केवल एक प्रकार से मैंने इसलिए इसको दिया ताकि आपको परिचय मिल जाए। इसका जो नाटक का नाम है स्वप्नवासवदत्तम, ये उस पंचम अंक का जो दृश्य है जब राजा स्वप्न देख रहा है और उसके पश्चात उसको ये आभास हो जाता है कि वासवदत्ता वास्तव में जीवित है, तो जो कुछ मिलने की आशा उसके मन में उत्पन्न हो गई है और बाद में उनका मिलन भी होता है, उस पूरे घटनाक्रम पर इसका नामकरण किया गया है और वही इसका आधार बनती है। भाषा आप पढ़ेंगे बड़ी ही सरल है, सहज रूप से उसका जो है अर्थबोध हो जाता है। जो श्लोक हैं उसमें सभी जो लयात्मक छंद हैं उनका बड़ा स्वाभाविक वर्णन हमें वहाँ पे मिलता है। छंद के अनुसार, यानी कि जो विषय के अनुसार छंद का प्रयोग किया गया है, उन सारी विशेषताओं को मैं उसके साथ साथ स्पष्ट करती चलूँगी। इसके जो प्रमुख पात्र हैं, महाराज उदयन, पद्मावती, वासवदत्ता, यौगंधरायण, वसंतक, उनका विशेष रूप से आपको चरित्र चित्रण पढ़ना होगा, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस के अंदर व्याख्यात्मक प्रश्न में आता है। तो जब आप पूरा एक बार टेक्स्ट पढ़ लेंगे, आपको सहायता के लिए नोट्स तो मैं दूंगी, लेकिन उसमें आप अपने जो कुछ भी आपने पढ़ा, जो समझा, उसके अनुसार भी आप उन बिंदुओं का समावेश करते हुए जो इसके श्लोक हैं उनको साथ आप उस क्वेश्चन को यदि लिखते हैं तो वो और भी अधिक प्रभावी होता है। पता लगता है एग्जामिनर को कि हाँ, आपने उसका अध्ययन किया है। टेक्स्ट बुक का अध्ययन हम इसके अगले व्याख्यान से प्रारंभ करेंगे, तो आप निरंतर इसको देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की बाधा उत्पन्न नहीं हो।